नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत है मेरे चैनल study home पे और मैं हूँ संगीता झा। तो दोस्तों, आपको क्या पता है कि हमारी अदालत जो है, जो हमारे सुप्रीम कोर्ट है, जो हमारी हाई कोर्ट है हमारे देश में, वहाँ की औपचारिक भाषा क्या है? तो आपको बता दूँ मैं कि वहाँ की भाषा अंग्रेजी है, यानी कि सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट जितने भी अदालत हैं वहाँ की औपचारिक भाषा अंग्रेजी है। तो चलिए हम इस पर आज चर्चा करते हैं कि वहाँ की भाषा अंग्रेजी ही क्यों रही, उसको हिंदी क्यों नहीं बनाया गया और इसको अगर ये कोई कानून बन के भी आया है कि इसको हिंदी बनाया जाए तो ये बना क्यों नहीं, ठीक है। तो चलिए देखते हैं। तो दोस्तों, अब इस बारे में कोई संदेह नहीं रह जाना चाहिए हमें कि भारत के सुप्रीम कोर्ट में कामकाज की जो भाषा है वो अंग्रेजी है और हिंदी के हिमायतियों के लिए अदालत का यह फैसला बहुत ही बुरा है, क्योंकि लोग चाहते थे कि हिंदी जो है वो अदालत की भाषा बने, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने इसको खारिज कर दिया गया, खारिज कर दिया है, क्योंकि वहाँ की जो भाषा है वो औपचारिक भाषा जो है वो अंग्रेजी है। तो एक जनहित याचिका दायर की गई थी इस बात को लेके कि हिंदी को हमारी अदालत की भाषा, भाषा जो है वो बनाई जाए, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने इसको खारिज कर दिया। तो एक जनहित याचिका पर विचार करते हुए भारत के प्रधान न्यायाधीश जस्टिस टी एस ठाकुर की अध्यक्षता वाली एक तीन सदस्यीय खंडपीठ ने स्पष्ट कर दिया है कि सुप्रीम कोर्ट की भाषा अंग्रेजी ही है और इसकी जगह हिंदी को लाने के लिए वह केंद्र सरकार या संसद को कानून बनाने के लिए नहीं कह सकता, क्योंकि ऐसा करना विधायिका और कार्यपालिका के अधिकार क्षेत्र में दखल देना होगा। हिंदी और अन्य भारतीय भाषाओं के हिमायती बहुत समय से यह मांग उठाते आ रहे हैं कि अदालतों के कामकाज की जो भाषा है वो ऐसी भाषा हो जिसे आम आदमी भी आसानी से समझ सके और वह हर बात के लिए वकीलों पर निर्भर ना रहे, क्योंकि अक्सर ऐसा होता है कि मुवक्किल यानी कि जिसके लिए कोई वकील जो है वो क्या करता है, केस लड़ता है, तो मुवक्किल को यह भी नहीं पता चलता है कि उसका वकील जो है वो उसके पक्ष रखने के लिए अदालत के सामने क्या-क्या दलीलें रख रहा है। यानी कि अगर कोई मुवक्किल है और वो हिंदी भाषी है तो उसको बिल्कुल भी समझ में नहीं आता है कि उसका वकील इंग्लिश में क्या-क्या बोल रहा है, कोर्ट के सामने क्या-क्या बोल रहा है। तो इसीलिए हिंदी जो पर्सन थे वो चाहते थे, बहुत सारे लोग थे, उन्होंने बोला कि अदालत की जो कामकाज की जो भाषा है वो हिंदी कर दिया जाए, लेकिन इसको सुप्रीम कोर्ट ने खारिज कर दिया। और इसको खारिज करने का भी एक इम्पॉर्टेंट रीजन था जो कि मैं आपको आगे बताऊंगी।
तो इसलिए भारतीय भाषाओं के इन हिमायतियों की यह मांग है कि एक आज़ाद और लोकतांत्रिक देश में अदालती कामकाज की भाषा विदेशी यानी कि अंग्रेजी ना होकर, जो कि ब्रिटिश से ली गई है, देसी Hindi और अन्य भाषाएँ हों, यानी कि जहाँ का हाई कोर्ट है तो उस अदालत में Hindi या फिर वहाँ की भाषा को ही हाई कोर्ट में चलाया जाए, वहाँ पे कामकाज उसी भाषा में हो। तो अंग्रेजी को हटाने की मांग की गई, लेकिन इसके साथ ही यह भी सही है कि इस मांग का असली मकसद यही है कि अंग्रेजी को हटाकर Hindi को अदालती कामकाज की भाषा बना दी जाए। तो आखिर क्या है अदालत की भाषा? तो सुप्रीम कोर्ट ने अपना आदेश संविधान में की गई व्यवस्था के अनुरूप दिया है। सुप्रीम कोर्ट ने ये फैसला दिया है कि अंग्रेजी ही सुप्रीम कोर्ट की भाषा रहेगी, अंग्रेजी ही हाई कोर्ट की भाषा रहेगी, जितनी भी अदालत है वहाँ की कामकाज की भाषा रहेगी। तो उन्होंने ऐसा क्यों कहा? तो संविधान की धारा 348 में स्पष्ट रूप से कहा गया है कि सुप्रीम कोर्ट के कामकाज की भाषा अंग्रेजी ही होगी। इसलिए लेकिन यदि संसद चाहे तो इस स्थिति को बदलने के लिए कोई कानून बना सकती है। इसी तरह हाई कोर्ट के कामकाज की भाषा भी अंग्रेजी है, लेकिन राष्ट्रपति की पूर्वानुमति लेकर राज्यपाल अपने राज्य में स्थित हाई कोर्ट को Hindi या उस राज्य की कोई भी एक सरकारी भाषा में कामकाज करने के लिए कह सकते हैं। कौन कह सकता है? हाई कोर्ट को राज्यपाल कह सकता है, लेकिन उसको राष्ट्रपति से पहले अनुमति लेनी होगी। लेकिन ऐसे हाई कोर्ट भी अपने आदेश, निर्देश और फैसले अंग्रेजी में ही देंगे, ठीक है। लेकिन कामकाज की भाषा भले ही Hindi कर दी जाए या फिर वहाँ की जो वहाँ की देसी लैंग्वेज है वो कर दी जाए अलग-अलग राज्य के हिसाब से, लेकिन जो जो भी फैसला आएगा हाई कोर्ट का, जो भी वो फैसला सुनाएंगे तो अपने मुवक्किल के लिए, तो वो जितने भी आदेश, निर्देश और फैसले होंगे वो सारे अंग्रेजी में ही होंगे। तो आगे देखिए, आज़ादी के बाद Hindi के सबसे बड़े हिमायती जनसंघ और समाजवादी आंदोलन से जुड़े नेता रहे हैं। 1967 में चले जबरदस्त अंग्रेजी हटाओ आंदोलन के पीछे भी जनसंघ और राम मनोहर लोहिया के अनुयायी समाजवादी ही सबसे बड़ी शक्ति थे, जिन्होंने Hindi को भारतीय अदालत की भाषा बनाने के लिए ये हिमायती रहे हैं, इन्होंने ही सपोर्ट किया है। तो इस समय केंद्र में जनसंघ के नए अवतार भारतीय जनता पार्टी की सरकार है, जिसके गृह मंत्री राजनाथ सिंह ने कुछ समय पहले Hindi को संयुक्त राष्ट्र की भाषा बनाने का की मांग की थी। लेकिन दिलचस्प बात यह है कि बीजेपी की सरकार भी सुप्रीम कोर्ट के कामकाज की भाषा Hindi करने के लिए संसद में नया कानून पारित करने के लिए तैयार नहीं है। जनवरी 2015 में केंद्रीय गृह मंत्रालय ने सुप्रीम कोर्ट में एक हलफनामा दाखिल करके इस प्रस्ताव को खारिज कर दिया था कि संविधान में संशोधन करके हिंदी को सुप्रीम कोर्ट और जितने भी 24 हाई कोर्ट हैं हमारे देश के, वहाँ के कामकाज की भाषा को हिंदी बनाया जाए, क्योंकि अंग्रेजी भारत पर ब्रिटिश शासन के एक विरासत के रूप में थोपा गया था और इसे हटा देना चाहिए। सुप्रीम कोर्ट ने इस फैसले को खारिज कर दिया। हिंदी क्यों नहीं है? तो हिंदी हमारी सुप्रीम कोर्ट की, हाई कोर्ट की कामकाज की भाषा क्यों नहीं है? केंद्रीय गृह मंत्रालय का हलफनामा 2008 में विधि आयोग द्वारा तैयार की गई रिपोर्ट पर आधारित था, जिसमें आयोग ने विचार व्यक्त किया था कि सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट में हिंदी का इस्तेमाल अनिवार्य करके करने का प्रस्ताव व्यवहारिक नहीं है और लोगों के किसी भी हिस्से पर कोई भी भाषा ज़बरदस्ती लादी नहीं जा सकती है। हाई कोर्ट के न्यायाधीशों का अक्सर एक राज्य से दूसरे राज्य में तबादला होता रहता है, इसलिए उनके लिए भी यह संभव नहीं है कि वे अपने न्यायिक कर्तव्यों को अलग-अलग भाषाओं में पूरा कर सके, ठीक है। दूसरे, भाषा का सवाल बेहद संवेदनशील है और भावना से जुड़ा सवाल है और इस पर अतीत में आंदोलन होते रहेंगे और होते भी रहे हैं, इसलिए वर्तमान व्यवस्था को बदलना तर्कसंगत नहीं होगा। तो हाँ, एक 2008 में एक रिपोर्ट आई जिसके अनुसार बोला गया कि अगर प्रत्येक जितने भी 24 हमारे हाई कोर्ट है वहाँ की कामकाज की भाषा अगर हिंदी या फिर वहाँ की जो लोकल लैंग्वेज है वो कर दी जाए तो हमारे हाई कोर्ट के जो जज हैं उनकी जगह जगह पे क्या होती है, वो जगह जगह पे उनका ट्रांसफ़र होता रहता है, तो वो एक राज्य से दूसरे राज्य में जाते रहते हैं और अगर उनको वहीं की बोलचाल की भाषा अगर वहाँ की नहीं आती है तो उनको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होगी किसी भी कोर्ट में किसी भी फैसला लेने पे, ठीक है, किसी भी केस पे फैसला लेने पे। तो इसीलिए अंग्रेजी को भी सपोर्ट किया गया था यहाँ पे, इसलिए हिंदी को वहाँ की कामकाज की भाषा नहीं बनाई गई है, क्योंकि अगर अंग्रेजी रहेगी तो वो पूरे देश में, पूरे भारत में चल सकेगी, लेकिन अगर हिंदी है तो मान लीजिए तमिल साइड में हिंदी को इतना नहीं बढ़ावा दिया गया है, वहाँ इतनी हिंदी नहीं बोली जाती है, तो वहाँ पे कामकाज की भाषा कभी भी हिंदी नहीं बन सकती है। और ज़रूरी नहीं है कि वहाँ पे जो हाई कोर्ट के हमारे जज हैं उनको हिंदी हिंदी ना आकर वहाँ की लैंग्वेज तमिल लैंग्वेज आती हो। इसलिए बोला गया कि अंग्रेजी को ही सपोर्ट किया गया कि अंग्रेजी को ही वहाँ की भाषा रहने दिया जाए, अंग्रेजी को ही हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के कामकाज की भाषा रहने दिया जाए। तो यह सही है कि अंग्रेजी ब्रिटिश कालीन शासन की व्यवस्था है, लेकिन इसके साथ ही यह भी सही है कि पिछली दो सदियों से यह अखिल भारतीय प्रशासन और न्यायिक व्यवस्था की भाषा भी बनी हुई है। भारत जैसे बहुभाषीय देश में सरकारी और अदालती कामकाज की एक भाषा का होना बहुत ज़रूरी है।
यूँ भी अब अंग्रेज़ी उतनी विदेशी नहीं रह गई है जितनी वह कभी हुआ करती थी, क्योंकि अब अंग्रेज़ी जो है वो बहुत सारे लोगों को, मान लीजिए सभी के लिए कंपलसरी है तो सभी को अब आती है, तो उतना ज़्यादा अंग्रेज़ी का महत्व नहीं रह गया है। अंग्रेज़ी जो है वो अब पहले की तरह बहुत ज़्यादा लोगों के समझ में आने लगी है, जितने पहले नहीं समझ में आती थी। जैसे आपके कितने सारे राज्य हैं, जैसे अरुणाचल प्रदेश है, सिक्किम है और नागालैंड है, और कई सारे केंद्र शासित क्षेत्रों की सरकारी भाषा है और वहाँ की सरकारी भाषा क्या है, इंग्लिश है, ठीक है, अंग्रेजी है। और केंद्रीय साहित्य अकादमी द्वारा स्वीकृत भाषाओं में भी अंग्रेजी को ही शामिल किया गया है। आज भी ज्ञान विज्ञान की भाषा के रूप में Hindi समेत कोई भी भारतीय भाषा उसके समकक्ष नहीं आ सकी है, इसलिए आश्चर्य नहीं है कि वह भारत में सरकारी और अदालती कामकाज की भाषा इंग्लिश बनी हुई है, ठीक है। तो यही है इंग्लिश होने का मेन रीज़न कि अदालत की जो भाषा है वो क्या होनी चाहिए, तो अदालत की भाषा जो है वो इंग्लिश है। ये एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक था और ये कई बार आपसे एग्जाम में भी पूछा जाएगा, ठीक है। तो ये आप लोग के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है। तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में कमेंट भी कीजिएगा और प्लीज़ इसको लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.